हेलो फ्रेंड माईसेल विशाल और आप सभी का स्वागत है अपने यूटूब चैनल पे तो फ्रेंड आज के सुड़वन बनाने वाले है सोलर इन्वेटर और फ्रेंड सोलर इन्वेटर का जो बोक्स बनने वाला है उसकी बोडी में आसान होता है प्लाइवोट के मुकाबले तो आप प्लाइवोट का भी यूज कर सकते हो फ्रेंड मैं आपको नहीं बोल रहा हूं कि आप इसी का यूज कीजिए यह आपको प्लाइवोट की शो पर मिल जाएगा अप एमडे बोड और इसको यहां पर स्टार्ट करने से पहले ह जाओंगा सब्सक्राइब कीजिए हमारे यूट्यूब चैनल को बेल अक्वोट दबा दीजिए जिसे मेरी हर एक नए वीडियो की नोटिफिकिशन आपको सबसे पहले मिल जाएगी तो फिर्ण आप इन्वेटर बोक्स के लिए में दो ट्रांजिस्टर की आऊ सकता होगी और इनके नंबर है 13,007 तो जैसे देख लिए मेरे हाथ में यह ट्रांजिस्टर की आपको लेके आने हैं और पंदर रुपे का एक मिलेगा फ्रेंड यह आपको और तीस रुपे के दो मिल जाएंगे तो आपको जो नजदी की शोप होती इलेक्रोनिक की वहाँ पर आराम से मोर दिया है जिससे हम इसका हीट सिंग का यूजस करेंगे इसमें तो यह आप घर पर बना सकते हैं जेस nuances को तो आप की इच्छ आपको क्या करना इसके बास जो आपको ट्रांजिस्टर है इसको इस पर हीट सिंग परादल यह पर तो एक screw और बोट के द्वारा मैं आप इसको टाइट कर दूंगा और निचे से प्लार से से पकड़ने के बाद screw driver से टाइट कर देंगे तो जैसे देख लिए हमारा टाइट हो चुगा इसी टाइप से हम दोनों ट्रांजिस्टर को हीट सिंग पर लगा देंगे तो यह हमारा कम्प्लीट हो चुका है अब इन दोनों ट्रांजिस्टर और हीट सिंग को यहाँ पर चिपका देंगे हम इस MDA बोट के ऊपर तो इसे चिपकाने के लिए यहाँ यहाँ पर में फेग की का यूज कर रहा हूं लेने होंगे और इसका नंबर है 330 ohm का और फिर यह आपको एक रूपय का एक मिल जाएगा इलेक्रोनिक शोप पर तो यह हमें लेना है और अब इसका वाइरिंग कर लेंगे हम यहाँ पर तो पहला ट्रांजिस्टर यह वाला हो गया और दूसरा वाला ट्रांजिस्टर यह में connect करना है तो फिर मेरा मकसद होता है आपको पूरा समझाना कि आपको पूरा समझ में आ जाए वीडियो लेकिन फिर भी अगर आपको समझ में आता कोई confusion रहता है तो आप मुझे मेरे Instagram ID पर message कर सकते हो मैं description में के last last मैं उसकी link देदूंग आपको और screen पे उसका नाम में दिख रहा है तो आप मुझे follow कर सकते हो तो फ्रेंड यह हमारा हो चगा पहला वाला अब हमें दूसरा वाला register लेना है और जो पहले वाले transistor दिख रहा है आपको उसकी दूसरी वाली लेग में इसको connect करना है तो यह मैंने connect कर दिया जैसे देख लिए और friends अब जो हमारा इसकी पेली वाली लेग में इसे connect करना है दूसरा वाला सीरा तो ज्यादा cutting नहीं है friends लेकिन मैं फिर भी आपको वीडियो के last में इसका diagram दे दूंगा जहांसे आप इसको देख कर बना सकते हो आप काफी यादा आसाने friends ठीक है तो यह हमारा connection हो चुका है अब जैसे देख देख लिए हमारे दोनों transistor की तीसरी वाली लेग छुटी हुई है तो इसको हम यहाँ पर शोट करेंगे तो यहाँ पर हमें input देना होगा तो यहाँ पर हमें दोनों को connect कर देते तो एक wire के दुवारा में से jumper wire के दुवारा connect कर रहा हूं तो जैसे देख लिए मैंने connect कर दिय है तो जैसे देख लिए हमारे पूरा complete हो चुगा है तो यहाँ पर मैं एक transformer ले रहा हूं 0-0 का और आप मुझे पूछो कि यह step down नहीं है फिर step up तो फ्रेंड step down और step अलग अलग नहीं होते हैं एक ही होता है अगर आप यहाँ पर जहां पर हम primary winding में 220 वोट दे रहे हैं और दूसरी second winding में यहाँ पर 12 वोट ले रहे हैं तो यह हमारी step down हो जाएगा तेकिन अगर इसको उल्टा कर देंगे फ्रेंड जहां पर हम 12 वोट दे रहे हैं और जहां पर हम 220 ले रहे हैं तो यह हमारा step up हो जाएगा तो हम इसका यूज कर सकते हैं जो हमारा घर में होता है step down वाला उसका हम step up के द्वारा भी ले सकते हैं तो यहाँ पर मैं इसका यूज करने वाला हूं और इसमें इसमें connection कर रहे हैं तो यह DC पर नहीं करता है DC current पर वर्क करता है हमारा transformer तो जो हमने अभी circuit बनाया था वह हमारे DC current को AC में convert करके हमारे transformer से step up कर देगा और यह हमारा inverter पूरा complete हो जाएगा तो जैसे देख लिए यहाँ पर बारा zero बारा के तीन वायट दिख रहे हैं आपको तो जो बारा बारा के जो दो वायर है ब्लेक कलर वाले हमें transistor में connect करना है और बीच वाला connection है इसमें direct input देना है तो मैं आपको समझा दूँगा अभी यहाँ पर किस ट दूँगा ताकि यह fix हो जाएगा यहाँ पर इसे हमें चिपकाने की ज़ुरूत नहीं है और जिसे देख लिए हमारे fix हो चुका है यहाँ पर अब हमें क्या करना है इसका connection करना है तो जिसे देख लिए दो ट्रांजिस्टर के बीच वाले leg में हमें इन दोनों wire को connect करना है तो जो्ए गाएं के जो दो यह 5 00 20.0 1.58 में से जो 12 ौ 2 दिख रहाएं में वाले उनकों tun को ट्रांजिस्टर के बीक वाले point में लगाना है तो जिस देख लिए मैंने यह आप ड्रांजिस्टर लगा रहा था बीच वाले point पे toplam और हमें transistor पर इसका connection कर देता हूं आप confuse बिल्कुल में मत होई है जो transistor लग रहा है वीच वाली पॉइंट पर उसमें एक मेने register लगाए हुआ है जिससे मैंने यहां पर direct connection कर दिया है तो जिसे देख लिए हमार connection हो चुका है इस टाइप से अब इसमें क्या करना हमें इन्पूट देना है तो इन्पूट के लिए आपर में जैसे हमने जू जंपर वाय लगा था उस वाले पॉइंट पर हमें एक माइनस वाला पॉइंट लगाएंगे हम तो यहां पर एक मैं ब्लेक कलर का वायर कनेक्ट करता हूं तो फ्रेंड ये आप पेले वाले ट्राइस्टर पर लगा सकते हो क्योंकि हमने क्या स्थे का फ्रेंट ट्रॉप अन्तad यबिड़ का arrangements अन्हेकर की तो फैंट लेकम और फैंट जहीगे निट करेंगे तो आउट्पूट के यहां पर देख लिए ट्रांस्वार्म के दूसरे वाले दिख रहे हैं यहांसे हम इसका आउट्पूट लेंगे तो फ्रेंड आउट्पूट में यहां पर मैं एक फाइब पीन शोकेट लगा रहा हूं यह आपको 20 रुपय का मिल जाएगा इलेक्ट्रो लेकिन इसे वीडियो देखता रहता था और इन सारे काम को करता रहता दिरे दिरे आप भी सीख जाओं इस सारे काम को ठीक है फ्रेंड्स देख लिए डाइग्राम में मैं खुद्ने बनाया इसका स्क्रीन शूट ले लिए आप इसी टाप से इसकी वाईरिंग करनी आपको और आप घर पे बना लीजे इसको तो इसकी स्क्रीन शूट ले लीजे आप पटापट से तो यह हमारा तयार हो चुका है इन्पूर्ड भी हो चुका है अब इसका मैं बोक्स बना लेता हूं ठीक है तो यहां पर मैं इस बोक्स जो हमारे और साइट में लगा दिये ऐस टाइप से और यह फेरकोल का भी इसको चिपकाने के लिए और मैं एक पीछे होल करके एक वायड निकाल दिया है और फिरंट जो हमारा फाइप इन-शोक्रीट है इसको गट करके एक यह इसको लगा दिया इसको और इसके उपर वाला जो इस्टा मे लगा देता हूं और इसको पेक कर देता हूं पूरा तो जो हमारा उपर वाला MDA बोर्ट का टुकड़ा इसको लगा देता हूं इस टाइप से और यह हमारा complete हो चुका है तो इसको भी मैंने चिपका दिया फ्रेंड फेकिक से और फ्रेंड जैसे देख लिए अब इसे पूरा complete हो चुगा है अब इसे finishing कर देंगा हम ताकि हमारा घर में लगे अच्छा रखने पर यह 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 साल लगना चाहिए जैसे कि इस प्रें कलर तो इसको मैं कलर कर देता हूं या फटापट चाहिए कर दो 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 कि तो फिर्ण फाइनली हमारा यह बोक्स तैयार हो चुका है और इसको मैंने कलर करने से पहले जो हमारा 5-pin फ्रेंड मैं आपको बार भी से चलाके दिखा दूँगा क्योंकि वीडियो रियल है पूरी कोई फेक वीडियो नहीं बनाता हूं मैं अपने चैनल पर तो मैं आपको बार भी दिखा दूँगा लेकिन आपको यह पहले चेक कर देता हूं ठीक है और अब जैसे देख लिजि नाइन वाट की जो हमार एलीडी वह से अच्छे से चला रहा है काफी ज्यादा रोसनी आरी इसकी देख लिजिए अब इसके बाद में मूबाइल चार्ज करके दिखा देता हूं आपको यह मैंने मूबाइल का इसके पीन लगा दिया इसके बाद में बैटरी में यह वायर क चार्ज कर देगा देख लिजिए हमारा जो एंडुड मूबाइल हो भी हमार चार्ण हो चुका है चार्ज करने के लिए तो इसी टाइप से आपको इसे आउट्डोर और इसमें प्लेट जो है सोलर प्लेट वह लगा के दिखाता हूं आपको अब तो जैसे देख लिजिए म और इसका में करने करने वाला हूं इसमें ठीक है फ्रेंड्स तो यह इंडिया की कंपनी है अगर आपको खरीदना तो मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक देदूंगा इसका आप वहां से जाके खरीद सकते हैं इसको लूमसोलर डोट कॉम से और यह हमारा सप्लाइबॉक्स इस पूट देंगे इसमें तो यहां पर दोनों वायर को मैं कनेक्ट कर देता हूं जो प्लस वाला वायर है उसमें प्लस वाला और जो रेड वाला प्लस वाला होता है और जो माइनस वाला होता है वह बलेक वाला होता है तो दोनों में प्लस में प्लस और माइनस माइनस लगा द तो पेले मैं आपको मोबाइल चर्च कर के दिखा देता Um, इसके बाद ए जिसमें मोबाइल लगादेता हूं। तो जिस से देख लीजिए मोबाईल लगाता है से हमारा चलू हो जाएगा। तो यह मैंने मोबाइल के पीन लगा है फेल्च जिसमें Çार्जिंग की और यह हमारा चलो हो चुका है जिसे देख लिजी आप और अभी क्या मैं आउटडोर में च्छत पे हूँ तो यहां पर रोशनी पहुत जादा है इसलिए यह आपको डंग से देख नहीं रहोगा लेकिन अच्छे से चल रहा है जिसे देख लिजी आप हलका हलका देख रहा है यह रोशनी पहुत ज्यादा ऊपर चत पे इसलिए इसकी लाइट दिख नहीं रही आपको मैं जैसे देख लिजी मैं अंध्यरा करके दिखाता हूं यह जैसे देख लिए अच्छे से चल रहा है जैसे हम मैंने आपको इस्टूडियो में दिखा यह था उसी टाप से यहां पर दिख रहा है तो आपको मैं दिखा देता हूं कि पानी की वज़े से काफी ज्यादा प्रोब्लम आ रही वीडियो बनाने में तो वीडियो बिल्कुल रियल है कोई फेक वीडियो नहीं है आप जैसे देख लीजिए मेरे आसपास बिल्कुल पानी पानी है और पानी कर दो कर दो लादा है और दो एक उल्ब्लम आपको कर दो बंदेता है और प्रोब्लम आपको कर दो फेक दोदिर नहीं है और इंज के जबसे लादाटे पानी के